कोर्वा सहर में जेसी आई कोर्वा सेंटर ने चलाया कोबिट जागरुखता अभियान लोगों को बाटे मास्क वितृत किये पांपलेट कोरोना संक्रमन के प्रती जागरुख करने कोबिट प्रोटोकॉल का पालन करने की लोगों को दिये समझाईश कोरोन संक्रमन के प्रती लोगों को जागरुक करने हेतु सेवी संगठनों द्वारा सहीयोग दिये जाने की अगली कड़ी में जेसी आई कोर्बा सेंटर ने अपनी सहभा कित दी संस्था के पदाधिकारियों वा सदस्यों ने निगमाधिकारियों के साथ मिलकर जन जागरुकता वियान संचालित किया लोगों को मास्क बाटे, पॉंप्लेट विवत्रित किये उनसे आगरा किया कि वे घर से बाहर निकलने पर अनिवारे रूप से मास्क लगाए सोसिल डिस्टेंसिंग का पालं करे और कोरोना संक्रमन से बचे गौड तलब है कि आयुक्त प्रभाकर पांडे द्वारा कोरोना संक्रमन के प्रती लोगों को जागरुक करने में सहयोग देने का आग्रह स्वयम सेवी वा समाजिक संगठनों वा नागरिक बंधूं से क्या गय प्रक्ष में स्वयम सेवी संस्था 36 गड़ हेल्प वेलफेर सोसाइटी भारत विकास परिसत द्वारा जन जागरुकता अभियान चलाया गया था कोरोना संक्रमन के बढ़ते प्रसार को रोकने वा इससे बचावा सुरक्षा के लिए लोगों को जागरुक होना अतियावश शाषन प्रशासनद्वारा COVID संक्रमन को रोकने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाए जग्य हैं जिला प्रशासनवा नगर निगम के अधिकारी कर्मिचारी निरंतर इस पर कारी कर रहे हैं कोरोना संक्रमण पर प्रभावी रोक लगे नए लोग संक्रमित ना हो इसके लिए आमजन को जागरुक करना जरूरी है इसी कड़ी में नगर की स्वयम सेवी संस्था जेसी आई कोर्भा सेंटर ने आगे आकर लोगों को कोरोना संक्रमण के प्रति जाग रुकिया कोरोना के खिलाफ लड़ी जा रही इस बड़ी लड़ाई में अपनी सहभा किता दी संस्था के सदस्यों ने कोर्वा के पुराना शहर पुराना वस्टेंड शेत्र में भ्रमर कर वहां से गुजरने वाले बिना मास्क पहने लोगों के साथ साथ दुकानदारों फलसबजी ठेला संचालकों आटो रिक्षाद चालकों वा अन्य लोगों को मास्क पहनाया उन्हें समझाईश दी कि कोरोना संक्रमर से बचा और उसके प्रभावी रोख्थाम के लिए अनिवारी रूप से मास्क पहने सोसिल डिस्टेंसिंग का पालन करे, कोविट प्रोटोकॉल के अनुसार ही कारे व्यवहार करे संस्था के सदस्यों ने जागरुकता का संदेश देते, पोश्टर भी लोगों को बाटे पुराना पसिष्टेंड में नगरपालिक निगम के सहयोग से जेसियाई कॉर्भा सेंट्रल के द्वारा लगों को मास्क के लिए जागरुक किया जा रहे और जो लोग मास्क नहीं पहन रहे हैं उन सबको निशुल्क मास्क भी उपलग करा जा रहे हैं मीडिया फोर सपोर्ट के लिए रामकुमार यादो के साथ ममता साहू की रिपोर्ट